Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं आपको बताने वाली हूँ एमएनएस के रिज़ल्ट के बारे में। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि एमएनएस का रिज़ल्ट आउट हो चुका है। तो कौन कौन से कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं, क्या क्या इसका प्रोसीजर रहेगा, कैसे हमने अपना स्कोर कार्ड देखना है, वो मैं सारा इस वीडियो में बताऊंगी। तो वीडियो में अंत तक बने रहिए ताकि आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो यहाँ पे जो है पीडीएफ है, इसमें आपको बताया गया है कि कौन कौन से कैंडिडेट्स हैं शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं और ये फोर्टी वन पेजेस की आपकी पीडीएफ है और टोटल इसमें number of candidate one thousand four hundred sixteen total इसमें कैंडिडेट्स हैं। नेक्स्ट बात करते हैं कितने कैंडिडेट इसमें क्या क्या प्रोसीजर था। तो यहाँ पे देख सकते हो आप चौदह जैन को आपका एग्ज़ाम हुआ था और क्वालिफाइंग मार्क्स आपके फिफ्टी परसेंट थे। नंबर ऑफ़ कैंडिडेट क्वालिफाइड कितने हुए हैं, नाइन थाउजेंड फिफ्टी वन टोटल जो है क्वालिफाइड कैंडिडेट है। नंबर ऑफ़ वैकेंसी आपकी फोर फिफ्टी वन थी। Total number of candidate short listed जो हुए हैं वो one thousand four hundred sixteen candidates short listed हुए हैं। और आप जो है अपने स्कोर कार्ड यहाँ पे इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके देख सकते हो, जहाँ से आपने अपना स्कोर कार्ड चेक करना है वो मैं आपको लिंक सेंड कर दूँगी और डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो ऑफिशियल आपकी जो है साइट ओपन हो गई है। यहाँ पे स्कोर कार्ड लाइव आप देख सकते हो और जो फाइनल आंसर की आंसर की है ये आपके लास्ट जो भी अपलोड हुए हैं वो हैं। और यहाँ पे कैसे आपने स्कोर कार्ड चेक करना है, आपने इस पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट आपके पास ये पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपने अपना एप्लीकेशन नंबर डालना है, उसके बाद डे, मंथ और ईयर अपनी डेट ऑफ बर्थ का डालना है। उसके बाद ये जो पिन है यहाँ पे आपने डालना है। उसके बाद सबमिट पे क्लिक करना है और आपके पास नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा जहाँ पे आपको मिल जाएगा कि आपके कितने मार्क्स हैं। और इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ज़्यादा जानकारी चाहिए होगी तो आप कमेंट में पूछ सकते हो। Thanks for watching.